मेरा नाम अर्जुन है और ये बात तब की है जब गांव में हमारा नया घर बन चुका था और उस वक्त मैं गांव में नया नया रहने के लिए आया था। दरअसल मेरा घर बहुत ज़्यादा बड़ा था और हमारा बगीचा भी बहुत ज़्यादा बड़ा था, इसलिए घर और गार्डन साफ करना मेरे बस की बात नहीं थी। सो मुझे एक kaamwali bai की ज़रूरत थी, लेकिन गांव में kaamwali bai मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो चुका था। एक दिन मेरे घर पर एक औरत आ गई थी। उस वक्त सुबह के 10 बज चुके थे। उस औरत को देखकर मैंने कहा, बहन जी आप कौन हो? इस पर उस औरत ने कहा, सर जी आपको kaamwali bai चाहिए थी ना, तो मैं वही हूँ। उस औरत की ये बात सुनकर मैं बहुत ज़्यादा खुश हो गया और मैंने उसे उसका नाम पूछ लिया। उसने अपना नाम सुशीला बताया। उसके बाद मैंने उस औरत को काम पर रख लिया। वो औरत सुबह 6 बजे काम पर आती थी और शाम को 6 बजे अपने घर जाती थी। ऐसा रोज़ रोज़ चलता रहा। एक दिन मेरा दोस्त समीर मेरे घर पर आ गया और मेरा घर एकदम साफ सुथरा देखकर वो बहुत ही ज़्यादा चौंक गया और उसने मुझसे कहा, वाह भाई तुम्हारा घर कितना साफ है और एक हमारा घर। इस पर मैंने कहा, हाँ भाई हमारे kaamwali bai तो बहुत अच्छी है, मुझे कोई शिकायत का मौका ही नहीं देती। सुशीला दीदी बहुत अच्छा काम करती है। समीर ने जैसे ही मेरे मुंह से ये नाम सुना तो वो पूरी तरह से चौंक गया और मुझे उसने फिर से पूछा, क्या क्या कौन? इस पर मैंने कहा, अरे सुशीला दीदी, हमारी kaamwali bai का नाम सुशीला है। इस पर समीर ने कहा, कहीं तुम सुशीला मूलचंद की बात तो नहीं कर रहे हो? मैंने कहा, हाँ वही वही सुशीला दीदी। समीर ने कहा, पागल हो क्या? इस पर मैंने कहा, भाई तू कहना क्या चाहता है, कुछ साफ साफ बताएगा? समीर ने कहा, अब से 3 महीने पहले यहाँ पर एक kaamwali bai ने खुद को जलाकर मार दिया और वो औरत कोई और नहीं, वही kaamwali bai है जो तुम्हारे यहाँ काम करती है, सुशीला दीदी। समीर की ये बात सुनकर मैं पूरा हिल गया। मुझे अंदर से जोर का झटका लगा। अभी मैं उस शौक से संवरने वाला ही था, तभी अचानक मुझे पीछे से आवाज़ आ गई, साहब जी क्या आपने मुझे याद किया?